Hello friends, welcome back to my channel Chataka Rasoi में आज मैं आपको सर्व कर रही हूँ पराठे की एकदम नई रेसिपी, सेंगरी और प्याज का मट्ठी पराठा। सर्दियों में अगर आपने इसे एक बार बनाकर खा लिया तो मेरी गारंटी है कि आप इसे बार-बार बनाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसकी रेसिपी। यहाँ मैंने इन सेंगरी की फलियों से इन पराठों को बनाया है। यहाँ हम लेंगे आटा, सूजी, अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया, बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटी हुई सेंगरी की फलियां। इन सभी चीज़ों को हम पहले थोड़े मसाले, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, ये सभी डालकर अब हम इसे पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। सब्जियों को हम आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पानी थोड़ा सा इसमें रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। अब यहाँ पानी के साथ हम एक डो तैयार करेंगे। डो आपको इसका थोड़ा टाइट लगाना है, क्योंकि जितना टाइट डो होता है पराठे उतने ही खस्ता बनते हैं। यहाँ इस तरह से बहुत ही कम पानी के साथ आप एक टाइट डो तैयार कर लीजिए। ये देखिए डो तैयार है। अब हम इस पर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगाकर इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। 10 मिनट के बाद सूजी फूल चुकी है और डो हमारा अच्छे से टाइट हो चुका है। अब हम यहाँ इसका थोड़ा बड़े साइज़ का पेड़ा बनाएंगे, क्योंकि ये पराठे थोड़े मोटे बेले जाते हैं। ये देखिए यहाँ मैं इतना बड़ा पेड़ा बनाकर और इसे सूखे आटे के साथ ऐसे बेल रही हूँ। पराठा थोड़ा मोटा ही बनाना है आपको, क्योंकि मोटा पराठा धीमी आंच पर सेकने के बाद बहुत ही खस्ता बनता है। ये देखिए अब बस हम इसे तवे पर पहले हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, रिफाइंड ऑयल या कोई भी ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इस पर पराठे को सेक लेंगे। ये देखिए पराठा जब पीछे से ऐसे रेड हो जाता है तब आप उस पर रिफाइंड ऑयल डालकर उसे धीमी आंच पर सेक लीजिए।
जितनी धीमी आंच पर आप इसे सेकेंगे, ये उतना ही ज़्यादा खस्ता बनेगा। ऐसे पलट कर आप इसे सेक लीजिए। आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सर्दियों में ये पराठा बहुत ही टेस्टी लगता है। बटर के साथ आप इसे खाइए और कोई भी अचार, सब्ज़ी आप ले लीजिए, बहुत टेस्टी पराठा लगता है ये। और मैं गारंटी देती हूँ कि अगर आपने एक बार ये पराठा बना लिया तो आप बार-बार अपने घर पर इसे ट्राई करेंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकॉन भी प्रेस करना मत भूलिएगा। और मेरी ये रेसिपी अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये देखिए कितना खस्ता पराठा बना है हमारा। Chataka Rasoi में आगे भी मैं आपके लिए ऐसी ही रेसिपीज़ लाती रहूँगी।